तो हेलो गाइस कैसे हो सब लोग इस वीडियो में आप लोग को दस ऐसे न्यू टीप्स एंट्रिक्स बताऊंगा जो कि गाइस आप लोग क्लाइस को रैंक खेलते हुए फोलो करोगे न तो गाइस आप लोग रैंडम प्लेयर के साथ खेलके भी हर एक मैच जीत पाऊगे प्लेक्स बोलूंगा मैं खुद भी फोलो करता हूं तो गाइस इसी वज़े से मैं हर एक मैच जीत पाता हूं थोड़ा प्यार इस भाई के चैनल पर भी दिखाओ कोमेंट ओर डिस्रिप्सिन में चैनल का लिंक है सब्स्क्राइब कर दो यार तो वीडियो को शुरू करते ह अच्छा नहीं खेलते हैं तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा ना रेंडम प्लेयर के पीछे रहना है रेंडम प्लेयर फाइट करने जाए तो एनिमी इसके उपर एटाइक करेगा तो तुम ठट पाटी कर सकते हो पीछे से स्ट्रेटेजी को मैं खुद पोलो करता हू आप लोगों को पहले से डिसाइट कर लेना है कि आपको लोंग रेंज में खेलना है कि सोट रेंज में खेलना है देखो गईस मैं प्रसनली बता देता हूँ फर्स्ट राउंड और सेकिंड राउंड में सोट रेंज में खेलता हूँ बाकी जो भी राउंड होते हैं न मैं ज्यादा लोंग रेंजी प्रेफर करता हूं करेक्टर कॉम्बिनेशन जी आगा इस क्लाइस कोड रेंग में करेक्टर कॉम्बिनेशन से बहुत ही ज्यादा माइने रखता है आपको क्या करना है आपको हमेशा ही एक्टिवी स्किल में होकॉम लगाना है पैसिवी स्किल में हा लवारो इलाइट करेक्टर लेना है चाहे तो आप लवारो करेक्टर भी ले सकते हैं सामने वाली टीम में कोई प्लेयर बहुत तगड़ा खेल रहा है तो आपको उस बंदे को टार्गेट करना है इससे क्या होगा ना सामने प्लेयर जो भी बहुत तगड़ा खेल रहा है अग कि फिर आराम से आप गेम जीज सकते हो गन कोंबिनेशन अगर आप शोट रेंज खेलते हो तो आपको शोट गन और M10 लेना है उसके साथ में आप UMP और MP5 ले सकते हो अगर आप लोग वुट पेकर और ACAT और स्नाइपर ले सकते हो लेकिन आपको शोट गन लेनी जरूरी है तो आप एक शोट गन M10 और एक शोट गन ले सकते हो अगर आप लोग रेंज खेलते हो तो आपको हमेशा ही हाइट का एडवंटेज लेना है यानि कि आप राम से इजिली उसको वंटेप मार सकते हो पीछ सब भूल जाओगे तो इसलिए आपको ये वीडियो सेव कर लेनी है और आपको क्लाइस को ड्राइंग खेलने से पहले एक बार ये टू जैट पूरी वीडियो देख लेनी है इससे क्या आओगा ना जो मेंने टीज सेंट्रिक्स बताईए उसको आप भूलोगे नहीं और ग झाल